नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के चिरपरी दोस्तों पस्तेत हूँ आप सभी की सेवा में एक बहुत ही महतोपून जानकारी को लेकर के जिहां पपीते के पत्ते का जूस पीकर कई बिमारियों को आप दूर भगा सकते हैं आज का हमारा यहीं टोपिक है आपने हमारी चैनल पर ही बहुत बार सुना होगा कि पपीता खाने के क्या क्या फायदे होते हैं लेकिन आज हम आपको पपीता के पत्ते खाने के या फिर उसका जूस पीने के फायदे बताने वाले हैं क्या आप जानते हैं कि पपीते के पत्ते कई और शद्य गुनों से भरे हुए होते हैं आ पपीते के पत्तों में विटामिन A, B, C, D और E इसके साथ कैल्शियम की मात्रा भी होती है इसमें इन दिनों वो लोग जो अपनी सेहत के प्रती जागरिथ हैं वे पपीते के पत्तों का इस्तेमाल करने लगे हैं इसके प्रयोग से घातक रोग जैसे कैंसर, दिल की विमारी, डेंगू, बलड शूगर तथा आतों में बसे पर जीवियों को नश्ट करने में सफलता मिलते हैं, यह शरीर की रोग प्रतिरोधक शमता को भी बढ़ाता है, पपीते की ताजी और छोटी पतियां शरीर से डेंगू के विशले जहर को निकालने में मदद करते हैं, पपीते की स्वास्थेलाब, आप पपीते की पतियों का जूस, अन्य फलों के जूस के साथ मिलाकर रोगी को दे सकते हैं, आईए जानते हैं, पपीते के पत्ते के किन किन रोगों को दूर करने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं और उसकी सेवन वीधि क्या होगे, इसमें कैंसर प्रहाने में बंदत करते हैं और सर्वाइकल कैंसर ब्रेश्ट कैंसर अगनाशय जिगर और फेफणों के कैंसर को होने से रोकते हैं इसके आलावा बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकते हैं यह पपीते की पत्तियों में 50 एक्टिव समग्रियां होती हैं जो कि सुक्ष्म जीवो जैसे फंगस, कीड़े, परजीवी और कैंसर को शिकाओं के विभिन अन्य रूपों को बढ़ने से रोकती हैं इसके आलावा यह इम्मुनिटी को बढ़ाता है इन पत्तियों में सर्दी और जुकाम जैसे रोगों से लड़ने की शक्ति होती है यह खून में वाइट ब्लड सेल्स और प्लेट लेट्स को बढ़ा देती है इनती मलेरिया गून मौजूद होते हैं पपीते के पत्तों में यह मलेरिया से लड़ने में प्रभावकारी है पपीते की पत्तियों का रास मलेरिया के लक्षनों को बढ़ने से रोकता है डिंगु में यह रामबान की तरह कार हो जाता है इसके अलावाई महावरी के दर्ध से छुटकारा दिलाता है दर्ध को दूर करने के लिए एक काढ़ा बनाएए जिसमें एक पपीते की पत्ती को इमली नमक एक गलास पानी के साथ मिक्स कीजिए फिर इसे उबालिए और जब काढ़ा बनकर ठंडा हो जाए तब इ दो जाना कुछ दिनों तक पिना चाहिए मुहासो को दूर करने में भी बेहत कारगर साबित होती है अगर चेहरे पर मुहासे हैं तो सुखे पपीते की पत्तियां लेकर उसे थोड़े से पानी के साथ मिक्स करके पेश्ट बना लें फिर इस पेश्ट को चेहरे पर लगा कर स खालें फिर इसे पानी से दोलें इस तरह से आपके चेहरे से पिंपल्स हट जाएंगे इसके आलावा अगर आप पीते के पत्ते की चाय पिएंगे तो आपके पेट से खोई ही भूख भी दोबारा वापस आ जाएगी यानि कि आपका पाचन तंत्र तंदुरुस्त हो जाए तो दोस्तों ये थी आज कि हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्तो पूर्ण जानकारी को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों